फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है आप लोग का? फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए बोल रहा है कि एक व्यक्ति आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके एक काम को बारह दिन में समाप्त कर सकता है। यदि वह छः घंटे प्रतिदिन कार्य करे तो वह काम समाप्त करेगा। देखिए इस तरह के क्वेश्चन में कुछ नहीं करना है, क्या करना है डायरेक्ट हम पहले भी बता चुके हैं। जो ऊपर वाला दिया हुआ आठ घंटा दिया हुआ है और बारह घंटा दिया हुआ है उसको डायरेक्ट मल्टीपल में लिख दीजिए, आठ घंटा इंटू बारह घंटा, और नीचे वाला को छः घंटा लिख दीजिए, अपने आप दिन आ जाएगा। छः दूनी बारह, ठीक है ना बच्चों। देखिए छः दूनी बारह ऐसे हम लोग गुना करते हैं, आठ दूनी सोलह, कितना गया सोलह डेज आ गया, ठीक है ना, सोलह डेज आ गया। जो ऑप्शन किसमें है बच्चों, ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं ऑप्शन तीन नंबर में है, ठीक है ना बच्चों। इसके बाद देखिए ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हम ला के लाए हैं आप लोग के लिए, क्योंकि इसी तरह का क्वेश्चन नवोदय विद्यालय में आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो इसलिए आप लोग चिंता ना करें, जितना भी क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट चुन के लाया गया है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देखिएगा क्या बोल रहा है। एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार ने कुल मतों का तिरालीस प्रतिशत मत प्राप्त किए तथा वह तीन सौ छत्तीस मतों से हार गया। डाले गए मतों की संख्या, कुल मतों की संख्या, ठीक है, मत कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, होता है कि नहीं, हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। ये कितना लाया है, फोर्टी थ्री परसेंट, और कितना क्या हो गया, हार गया, ठीक है ना। और ये कितना लाया है, फिफ्टी सेवन परसेंट, और ये क्या हुआ है, ये जीत गया है, विन किया है। तो इसका अंतर होता है ना, इसी का अंतर इसका हार और जीत का फैसला होता है, होता है कि नहीं। तो इसका अंतर कितना है, इसका अंतर आप लोग देखिएगा तो संतावन से तैंतालीस गया तो चौदह, चौदह परसेंट is equal to हो गया आपको तीन सौ छत्तीस, तो एक सौ प्रतिशत कितना होगा, देखिए एक सौ प्रतिशत कितना होगा, इसे काटते चौदह दुनिया अट्ठाईस, यहाँ पर कितना बचा तीन दो पाँच, चौदह तिया चौदह चौबीस, चौदह चौके छप्पन, चौदह चौके छप्पन, कितना आ गया चौबीस। चौबीस को इधर मल्टीपल एक सौ से करना है, चौबीस को मल्टीपल हम लोग एक सौ करेंगे तो कितना आएगा, चौबीस सौ आएगा। चौबीस को अगर आप लोग एक सौ से गुना कीजिएगा तो चौबीस सौ आएगा। तो कुल मतों की संख्या क्या है, कुल मतों की संख्या चौबीस सौ है, ठीक है ना बच्चों, कितना है चौबीस सौ। देखिए ठीक से इसे समझते हैं, आप लोगों को थोड़ा दिक्कत हुआ होगा, हम समझ रहे हैं, इसलिए ठीक से इसको समझते हैं। देखिए क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि दो उम्मीदवार था, ठीक है, एक ने तिरालीस प्रतिशत मत लाया और तीन सौ छत्तीस मतों से हार गया, ठीक है ना। तो जो हार गया है तो कोई तो जीता होगा, एगो विन हो गया, एगो लॉस हो गया। ये कितना मत परसेंट प्रतिशत से जीता है, संतावन प्रतिशत से, ठीक है ना। तो इसका अंतर ही हार जीत का फैसला होता है, तीन सौ छत्तीस का फैसला हुआ है, तो चौदह प्रतिशत इक्वल टू तीन सौ छत्तीस, तो हंड्रेड प्रतिशत निकालेंगे तो चौबीस आ जाएगा। तो हम लोग क्या है, चौबीस सौ आंसर आ गया, ठीक है ना बच्चों। अगर किसी तरह का डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो आप लोग का डाउट को भी क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है।
ध्यान से देखिएगा, बोल रहा है कि 15 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्गाकार टाइल को 3.6 मीटर इंटू 4.5 मीटर भुजा वाले आयताकार क्षेत्र को ढकने के लिए कितने टाइल की आवश्यकता होगी। देखिए 15 सेंटीमीटर है और यहाँ पर क्या है, मीटर में है, तो हम इन लोग को सेंटीमीटर में कर देंगे, ठीक है। और आयत का क्षेत्रफल और वर्ग का क्षेत्रफल से इसको क्वेश्चन को हल हल करेंगे। नंबर ऑफ टाइल्स, ठीक है, डायरेक्ट हम लिखते हैं। तो देखिए क्या है ये वाला आयत का क्षेत्रफल क्या है, लंबाई गुना चौड़ाई, इसको सेंटीमीटर में कर दिया 360 हो गया ये इंटू इधर हो गया 450, लंबाई गुना चौड़ाई हो गया। अब वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, पंद्रह इंटू पंद्रह, ठीक है। देखिए इसे काटते हैं, ध्यान देखिएगा, पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह दूनी तीस, ठीक है। इसे आप गुना करेंगे तो कितना आएगा, छत्तीस दूनी कितना होता है, छत्तीस का बड़ा में दो बार पढ़ेंगे तो कितना आएगा, बहत्तर, और एक शून्य यहाँ पर है, ये शून्य यहाँ पर बिठा दिए, कितना आ गया सात सौ बीस, सात सौ बीस टाइल की संख्या चाहिए, ठीक है, आवश्यकता पड़ेगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसी तरह क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। आप लोग इसे ध्यान से इस क्लास को अपने कॉपी में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लिखिए, और जितने भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि आप लोगों को हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंच सके। और ऐसा भी बच्चे हैं जो इस वीडियो को देख लेते हैं और इसके बाद चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं, इससे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप ही लोग के लिए हम वीडियो बनाते हैं और वही मेरा मोटिवेट है कि हम आप लोग के लिए वीडियो बनाते हैं, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करते हैं और लाइक करते हैं तभी मेरा मन करता है कि और वीडियो इस तरह का लाए और लड़का लोग का सिलेक्शन किस तरह से Navodaya vidyalaya में करा पाएँ। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन घंटिया, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, महा बी आई, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। देखिए तीन घंटियाँ बारह पंद्रह अठारह सेकंड के अंतराल में बजती है, अगर वह क्या आठ बजकर पैंतीस मिनट पर एक साथ बजती है तो दूसरी बार एक साथ कब बजेगी। देखिए बारह है, पंद्रह है और अठारह है, इसका एलसीएम ले लीजिए, कितना लेंगे, तीन से ले ले रहे हैं, तीन चौक बारह, तीन पाँच पंद्रह और तीन चौक अठारह, एक दो सौ ले लेते हैं, ठीक है, दो सौ ले ले, दो दूनी चार, पाँच का पाँच और दो तिया छः, कितना आया देखिएगा आप लोग आ गया है तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह पाँच साठ और साठ तिया एक सौ अस्सी। यही एक सौ अस्सी क्या आया हम लोग का, देखिए सब सेकंड में है, सेकंड आ गया, इसे हम लोग साठ से डिवाइड कर देते तो मिनट में आ जाएगा। देखिए जीरो जीरो कट गया, छः तिया अठारह, कितना मिनट में आ गया, कितना मिनट आया, तीन मिनट आ गया, कितना है बच्चों, तीन मिनट, ठीक है, तीन मिनट आ गया। तो हम लोग का कितना बजा था पहले, आठ बजकर पैंतीस मिनट और तीन मिनट इसमें ऐड हो गया, आठ बजकर कितना हो गया, अड़तीस मिनट। जो ऑप्शन आप लोग को दिख रहा है कितना में है, एक में है। देखिए तीनों का एलसीएम लेना है, तीनों क्या है एलसीएम लेना है, एलसीएम में जो आया वो सेकंड में आया, तो हम लोग मिनट में चाहिए क्योंकि इसमें देखिए सब सेकंड में है, मिनट में है, सॉरी सब मिनट में है, तो मिनट में कर दिया तो कितना आया, तीन मिनट आया, तो तीन मिनट और इधर तुम्हारा कितना था आठ बजकर पैंतीस मिनट, तो तीन मिनट जोड़ दिया तो कितना हो गया, जोड़ दिया तो आठ बजकर अड़तीस मिनट हो गया। जो ऑप्शन किस में है, एक में है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है। एक यदि एक वर्गाकार आंगन का परिमाप कितना 200 मीटर है तो उसका क्षेत्रफल, वर्ग क्या होता है क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर होता है। वर्ग का परिमाप क्या होता है चार गुना भुजा, परिमाप क्या होता है चार गुना में भुजा, भुजा को हम लोग ये लिखते हैं, ठीक है। तो देखिए परिमाप कितना है 200 है, ठीक है, और चार गुना में चार गुना में भुजा, ठीक है, चार का पड़ा में इसे काटते हैं, चार पाँच बीस पचास आ गया, तो भुजा हम लोग कितना आ गया पचास। और वर्ग एरिया क्या होता है, एरिया क्या होता है भुजा स्क्वायर, तो पचास का स्क्वायर कितना होगा, पचास को हम लोग स्क्वायर करते हैं तो कितना हो गया आप ही लोग बताइए, पाँच पच्चीस और दो शून्य, ठीक है, कितना आ गया पच्चीस सौ। तो पच्चीस सौ ये वाला आंसर मत मारिएगा, पच्चीस सौ का ये वाला आंसर मत मारिएगा, ये जब भी क्षेत्रफल होता है वर्ग मीटर में होता है, ठीक है, वर्ग में रहेगा। तो किसमें ऑप्शन हम लोग है, ऑप्शन आप लोग ध्यान से देखिएगा, ऑप्शन हम लोग का ऑप्शन चार में है पच्चीस सौ वर्ग मीटर, ठीक है, जो चार नंबर आंसर में है ऑप्शन में, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग का ये रहा, ये आप लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा है आप लोग ध्यान से देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि यदि छः पाँच एक्स चार पंद्रह का औसत कितना है बारह है, तो एक्स का मान क्या होगा। देखिए औसत दिया हुआ है तो सिक्स प्लस सबको जोड़ देंगे, five plus x plus four plus fifteen equal to कितना औसत दिया बारह। के को संख्या देखिए एक दो तीन चार पाँच, इधर गुना कर दिए बारह से, ठीक है, बारह से गुना कर देंगे इधर तो बारह पचे साठ आ गया, ठीक है ना बच्चों। अब देखिए इसे जोड़ते हैं, पंद्रह और पाँच बीस, बीस और छः छब्बीस, छब्बीस और चार तीस, तीस प्लस में एक्स, यही हम लोग का आंसर आएगा इसमें, ठीक है। तो इसका साठ है, साठ में तीस गया तो एक्स का मान कितना आया, आप लोग एक्स का मान जानते हैं कि तीस आएगा, क्योंकि साठ में अगर तीस जाएगा तो तीस आएगा, जो ऑप्शन किस में है ऑप्शन एक में है, इसका यही मान आएगा एक्स का, ठीक है ना बच्चों। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक आयताकार खेत की परिमाप चालीस मीटर है, ठीक है, तथा उसका चौड़ाई कितना है आठ मीटर है, तो उसका क्षेत्रफल, उसका क्षेत्रफल निकालना है। तो परिमाप, आयत का परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप होता है टू गुना लंबाई जोड़ चौड़ाई, और एरिया क्या होता है, आयत का एरिया क्या होता है लंबाई इंटू चौड़ाई, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप लोग को होमवर्क रहा और इसको आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइएगा विथ नाम के सहित, तब हम देखेंगे कितना लड़का का सही आंसर आ रहा है, ठीक है। ऑप्शन चार को A B A B C D या एक दो तीन चार के ऑप्शन है, आप लोग कमेंट सेक्शन में इसको बताइएगा, ठीक है, कमेंट करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है कि एक गाड़ी पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है, 350 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना समय लगेगा? ये आप लोग का टाइम स्पीड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, ठीक है। देखिए क्या होता है, टाइम is equal to होता है डिस्टेंस बाय स्पीड, ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। टाइम is equal to कितना होता है, distance, time is equal to formula distance by speed, ठीक है ना। तो डिस्टेंस कितना है, 350 है और स्पीड कितना है, 75 है। किस में आएगी, घंटा में आएगा, तो हम लोग किसमें चाहिए, घंटा मिनट में या घंटा में, अगर कट गया तो ठीक है। देखिए हम लोग काटते इससे पाँच का पड़ा हमें, पाँच एकम पाँच, दो बजे पाँच पच्चीस, पाँच सात पैंतीस, सत्तर हो गया। फिर से काटते हैं, ध्यान से देखिएगा आप लोग, पाँच तिया पंद्रह, चौदह पाँच सत्तर, ठीक है। तो चौदह बटा में तीन, और इसे घंटा में आया है, इसे हम लोग मिनट में चेंज कर रहे हैं, साठ से गुना कर देंगे, ठीक है। देखिए ठीक आ जाएगा, तीन दूनी छः, ठीक है। तो टोटल हम लोग क्या आ गया, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह दूनी अट्ठाईस, यहाँ देखिए चौदह दूनी अट्ठाईस क्या आ गया, मिनट आ गया हम लोग का, मिनट आ गया। तो अब इसे हम लोग साठ से डिवाइड कर देंगे तो घंटा मिनट में क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो जीरो छः चौके चौबीस, ठीक है, बचा कितना, छः चौके चौबीस बचा चार, ठीक है, चार बजकर चालीस मिनट, चार बजकर चालीस मिनट किस ऑप्शन में, ऑप्शन चार में है। देखिए सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आप लोग टाइम निकाल लीजिए। टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। कितना आया हम लोग का टोटल आ गया चौदह बटा तीन, इसे साठ से हम लोग मल्टीपल कर दिए, टोटल हम लोग का मिनट में आ गया, कितना आ गया दो सौ अस्सी। ऐसे फिर हम लोग डिवाइड कर दिए, कितना साठ से कट गया जीरो जीरो, तो ये वाला क्या आ गया चार घंटा चालीस मिनट, जो ऑप्शन चार में आप लोग का आंसर है, ठीक। हर एक क्वेश्चन को बनाना है, नहीं तो बाद में आप लोगों को ना पछताना पड़े तो हमको बोलिएगा, और आप लोग एग्जाम दे के आइए, इस तरह का क्वेश्चन अगर नहीं मिला तो बोलिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, एच सी एफ निकालना है, पी क्यू और आर का एच सी एफ, महत्तम समापवर्तक मतलब होता है एच सी एफ, ठीक है। एच सी एफ हम लोग को निकालना है, ध्यान से देखिएगा। एच सी एफ होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, लेकिन फैक्टर में जब उसका पावर में रहेगा तो उसको छोटा वाला लेंगे। तो देखिए दो का पावर आठ है, दो का पावर तीन है, दो का पावर सात है, तो क्या लेंगे, दो का पावर तीन लेंगे, सबसे छोटा वाला इंटू। देखिए अब तीन का पावर पाँच है यहाँ पर, तीन का पावर चार है और तीन का पावर पाँच है, सबसे छोटा कौन वाला है, तीन का पावर चार, तो तीन का पावर चार ले लिए, तीन का पावर चार ले लिए, तीन का पावर चार, यही हम लोग का आंसर हो गया। जो ऑप्शन किसमें है, ऑप्शन चार में है, ठीक है ना। ये हो गया हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो सब में रहेगा उसी को लेना है, छोटा वाला लेना है। और एलसीएम होता है कि जो सब में रहे या नहीं रहे, जो सबसे बड़ा है उसी को लेना है और बाद बाकी सबको ले लेना है, ठीक है, वो एलसीएम हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस सेशन का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन क्या है देख लीजिए ठीक से। घंटी वाला क्वेश्चन है, घंटी वाला क्वेश्चन आप लोगों का एक ना एक देखने को मिलेगा, ठीक है। घंटी वाला क्वेश्चन एक ना एक देखने को मिलेगा। देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तीन घंटियाँ एक साथ कितना बजे, साढ़े आठ बजे बजती है। यदि वो प्रत्येक चार पाँच छः मिनट बाद बार बार बजती है तो वह कितने बजे फिर एक साथ बजेगी। एक साथ बजना बजाना है तो साढ़े आठ बजे एक बार बज गई है, अब कब बजेगा। तो देखिए चार पाँच और छः का एलसीएम ले, इसको डायरेक्ट हम लोग अभाज्य गुणन गुणनखंड विधि द्वारा तोड़ते हैं। दो का पढ़ा में दो दूनी चार पाँच तीन आ गया, ठीक है। देखिए अब इसे गुना कर दे, दो दूनी चार, चार पाँच बीस, बीस दिया साठ, कितना आ गया साठ, किसमें दिया मिनट में, तो साठ मिनट इजकल टू कितना होता है वन आवर, एक घंटा होता है कि नहीं, एक घंटा होता है। अगर साढ़े आठ बजे ये एक साथ बजा है और एक घंटा इसको जोड़ देंगे तो साढ़े नौ बजे फिर बजेगा, साढ़े नौ बजे फिर बजेगा ना, तो साढ़े नौ बजे हम लोग का आंसर हो गया, ठीक है।